नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth First. आज का दिन बड़ा ही इंटरेस्टिंग था क्योंकि मॉर्निंग में जब गैप डाउन ओपनिंग हुई तो 9700 का जो पिवटल पॉइंट था उसको तोड़ते हुए निफ्टी गया ऑलमोस्ट क्लोज टू 9550 लेवल्स, और वहां से जो रिकवरी आई है शानदार और ऑलमोस्ट क्लोज टू 10K जो 10,000 का लेवल है वहां पे उसने हिट किया। तो दोस्तों कैसे ये शानदार रिकवरी हुई, कैसे ऑपरेटर का गेम होता है, कैसे वो लोग you know manipulate करते हैं, उसको जानेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपने मेरा मॉर्निंग अपडेट को फॉलो करना अभी भी शुरू नहीं किया तो फिर आप बहुत इंपॉर्टेंट एक्शन मिस कर रहे हैं, क्योंकि ये सारे के सारे लेवल्स मैंने आज मॉर्निंग में डिस्कस किए थे। तो दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहें। कुछ एक्स्ट्रा सीखना चाहते हैं, better you know better oriented होना चाहते हैं मार्केट से through our recommendations, you can consider joining as a member. Without wasting any time, will begin. इसके पहले भी दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने बताया है कि ऑपरेटर की एंट्री को कैसे पहचानें, कैसे किस स्टॉक में ये पता करें कि ऑपरेटर की एंट्री हो गई है, ताकि आप उसी समय पे, ऑलमोस्ट उसी समय पर एंटर कर सकें, और जब आपको पता चले कि ऑपरेटर एग्जिट कर रहा है तो वहां पर आप एग्जिट करके अपने मुनाफे को लॉक कर सकें। तो ये कैसे होता है, कैसे पता चलता है, उसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया। आज मैं जो बताने जा रहा हूं उसमें एक एडवांस्ड वर्जन स्पेशली ये उनके लिए है जो स्विंग ट्रेडिंग या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए ये स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये समझना बहुत जरूरी है कि कैसे ऑपरेटर का काम होता है। तो जो चीज़ें हम लोग इसमें जानेंगे कि ऑपरेटर क्या होता है, थोड़ा सा बेसिक फिर से एक बार जान लेंगे, ऑपरेटर की एंट्री को कैसे पहचानें और ऑपरेटर जब एंटर करता है स्टॉक में तो क्या इफेक्ट आता है और उसको किस प्रकार से गेनफुली यूज़ करें, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। ऑपरेटर कौन है? ऑपरेटर एफआईआई हो सकता है, डीआईआई हो सकता है, मार्केट पार्टिसिपेंट हो सकता है जिसके पास पैसा है। पैसा मतलब लिक्विडिटी, जिसके पास भी पैसा है वो ऑपरेटर है, क्योंकि वो मार्केट को मैनिपुलेट कर सकता है बाय पंपिंग मनी। तो इसके पहला जो मैंने वीडियो है मैंने उसमें काफ़ी डिटेल में बताया है ऑपरेटर कौन होता है और ऑपरेटर करता क्या है। ऑपरेटर अपनी तरफ से कोशिश करता है कि जब उसकी एंट्री और एग्जिट हो वो किसी को पता ना चल सके, वरना सभी लोग उसको रेप्लिकेट कर जाएंगे। तो धीरे से एंटर करता है और धीरे से एग्जिट करता है, बात समझ में आ रही है, ताकि कम से कम प्राइस में मैनिपुलेशन हो और रिटेलर्स उसमें फंस जाएं। सो ये कार्रवाई होती है ऑपरेटर की, क्योंकि ऑपरेटर नहीं चाहता है कि उसकी एंट्री के समय पे अगर पूरी की पूरी मार्केट एंटर कर जाएगी तो फिर फायदा क्या होगा, प्रॉफिट किसका होगा, किसी की दिवाली किसी का दिवाला। तो भाई दिवाली किसी की होनी है तो दिवाला भी तो किसी का होना है, तो दिवाली वालों के साथ जुड़ना है, दिवाला वालों के साथ नहीं।
तो दिवाली कैसे मनेगी? दिल, दिवाली तभी मनेगी जब आपको पता होगा कि दिए कहाँ जलने वाले हैं। तो दिए जहाँ जलेंगे वहाँ पता चलेगा कहाँ ऑपरेटर एंटर हो रहे हैं। By knowing his entry and exit you can celebrate Diwali. So कैसे पता करें भाई? जब भी ऑपरेटर कहीं एंटर करता है, जब भी कहीं ऑपरेटर एग्जिट करता है, तो वहां पे वो सिर्फ एक चीज़ की ट्रेल छोड़ता है, उसे कहते हैं वॉल्यूम। अब वॉल्यूम में किस प्रकार के मैनिपुलेशन होते हैं उसका मैंने एक वीडियो ऑलरेडी पोस्ट किया। आप लोग जाएं दोस्तों, सर्च करें वेल्थ फर्स्ट ऑपरेटर, मतलब वेल्थ फर्स्ट ऑपरेटर नहीं, wealth first wealth first space देकर के ऑपरेटर टाइप करेंगे, I am sure वो वीडियो आ जाएगा। अदरवाइज आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो भी आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो आप उसे you know can find out कि how does operator operate. उस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि ऑपरेटर कभी भी जब स्टॉक में एंटर करता है तो प्राइस को फ्लक्चुएट नहीं होने देता है। ये तब की बात है जब उसने एक बार में एंट्री कर दी, एक बार में उसने पैसा पंप इन कर दिया, तो वो प्राइस को फ्लक्चुएट नहीं होने देता है by his various you know methodologies, और वॉल्यूम बढ़ जाती है। तो उससे आपको पता चल जाता है कि स्टॉक में ऑपरेटर की एंट्री हो गई है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ऑपरेटर को इतनी वॉल्यूम में, इतने हैवी क्वांटिटी में बाइंग करनी होती है कि वो वन डे का अफेयर हो ही नहीं सकता, एक दिन में वो बाय कर ही नहीं सकता। तो उसको क्या करना होता है, धीरे धीरे एक्यूमुलेशन करना होता है। Many a times operator does not enter a stock in one go, he accumulates. So दोस्तों ये आपको पता करना है कब उसका एक्यूमुलेशन स्टार्ट हो रहा है, ताकि आप भी साइमल्टेनियसली एक्यूमुलेशन करने लगें। अब उसके ऑपरेटर की एंट्री के भी स्टेजेस होते हैं। जब वो बड़ी वॉल्यूम में, जब कोई बड़ा ऑपरेटर, बड़ा ऑपरेटर मतलब बड़ा, you know anybody who is a big F I I, big D I I और big mutual fund, mutual fund तो जनरली एक ही दिन में, एक दो दिन में एंटर कर जाते हैं, लेकिन कोई बड़ा इन्वेस्टर अगर एंटर कर रहा है तो उसको ही takes couple of time, you know some amount of time. तो कैसे इसको पता करते हैं? तो price, volume, operator action, retailer action और सिग्नल से मैं आपको समझाने जा रहा हूं। बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रेजेंटेशन है, आप इसको देख के समझें। प्राइस अगर बढ़ता है, you know, अगर आपको चार्ट पे प्राइस बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है और वॉल्यूम भी बढ़ती हुई दिखाई पड़ रही है, मतलब प्राइस भी ऊपर जा रहा है, अभी आपको चार्ट पे भी समझाऊंगा, वॉल्यूम भी बढ़ रही है, ओके, और ऑपरेटर का एक्शन, उससे आपको क्या समझ में आ जाना चाहिए कि ऑपरेटर उसमें एंटर कर रहा है, क्योंकि प्राइस भी बढ़ रहा है, वॉल्यूम भी बढ़ रहा है। और रिटेलर क्या सोच रहा है, रिटेलर वेट कर रहा है कि भाई 6000 आएगा तब हम एंटर करेंगे, रिटेलर वेट कर रहा है कि भाई 4000 आएगा तब हम वेट करेंगे, शायद 2000 का भी वेट कर रहा हूँ निफ्टी का, तो दो दो हज़ार के निफ्टी का वेट करने वाले वो वेट ही करते रहेंगे। ऑपरेटर वहां पे एंटर कर चुकेगा क्योंकि वहां पर यह सिग्नल क्लियर कट बुलिश है जब वॉल्यूम और प्राइस दोनों बढ़ रहे हैं।
वहीं पर अगर प्राइस बढ़ता है लेकिन वॉल्यूम गिर जाता है, वॉल्यूम फॉल्स, अगर प्राइस बढ़ रहा है और at the same time volume गिरने लगती है, ये क्लियर कट इंडिकेशन है कि ऑपरेटर एंटर ऑलरेडी कर चुका है। अब वॉल you know operator जब एंटर करता है तो बड़ी वॉल्यूम, बड़ी क्वांटिटी के साथ एंटर करता है, और जब वॉल्यूम गिरने लगे इसका मतलब क्या है कि भाई ऑपरेटर की एंट्री खत्म हो गई है। अब जो ये प्राइस छोटा मोटा बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है रिटेलर्स की वजह से, और क्योंकि उनकी फोमो एंट्री हो रही है, भाई मैं तो खरीद नहीं पाया, ओए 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 मंडियो नहीं खरीद पाए, तो ये क्या होता है भाई, ये सिंपल सी चीज़ है कि वहाँ पर आप इसको क्लियर कट बियरिश सिग्नल लें और मार्केट में वहाँ पर क्रैश आ सकता है। क्लियर हो गई आपको ये बात, वेरी नाइस। अब क्या होता है, कभी-कभी प्राइस गिरता है लेकिन वॉल्यूम बढ़ती है। भाई प्राइस गिर रहा है लेकिन वॉल्यूम बढ़ रही है, इसका मतलब क्या है, वॉल्यूम बढ़ना मतलब हाई क्वांटिटी में सेलिंग होना, और उसका मतलब क्या है कि ऑपरेटर वहां से एग्जिट कर रहा है। लेकिन एज अ रिटेलर छोटी सोच तो क्या होती है भाई कि यार अभी तो यार निफ्टी रिकवर करेगा, यार मंडियो अभी तो रिकवर करेगा, रिकवर रिकवर कुछ नहीं करेगा। कोई भी स्टॉक रिकवर जब करना होगा तो उसके वॉल्यूम कंट्रोल में रहेंगे। अगर आपने देखा वॉल्यूम बढ़ रहे हैं और प्राइस गिर रहा है, मतलब कि उससे ऑपरेटर निकल रहा है, उस स्टॉक से ऑपरेटर निकल रहा है। अभी चार्ट पे भी समझाऊंगा तब आपको समझ में आएगा कि आपको करना क्या होता है। ये clear cut heavily bearish signal होता है कि अगर वॉल्यूम बढ़ रही है, प्राइस गिर रहा है, कृपया करके हाथ जोड़ से आप, हाथ जोड़ के आप लोगों से निवेदन है, कृपया करके उस स्टॉक से टाइमली निकल जाइए, इससे पहले कि आप वेट करते रह जाएं और वहां पर आपको बहुत लंबा झटका लगेगा। नेक्स्ट, प्राइस भी डिक्रीज कर रहा है और वॉल्यूम भी कम हो रही है। ऐसा कब होता है? जब ऑलरेडी ऑपरेटर उससे निकल चुका है, ऑपरेटर उससे निकल के बाहर हो चुका है, अपने प्रॉफिट को बुक कर चुका है और वॉल्यूम भी गिर चुकी है। इसका मतलब क्या है, अब उसमें कौन एग्जिट कर रहा है? छोटा मोटा जो वॉल्यूम हो रही है वो लोग हैं जो बेचारे एकदम पैनिक हो चुके हैं, डर चुके हैं, भय में, भय से ग्रसित हो चुके हैं, वो लोग उससे एग्जिट कर रहे हैं और ऑपरेटर उससे ऑलरेडी निकल चुका है। अगर वो स्टॉक फंडामेंटली अच्छा स्टॉक है, if the stock is fundamentally good, तो let me tell you friends, it's a heavily bullish signal. अगर प्राइस भी नीचे गिर रहा है, वॉल्यूम भी नीचे गिर रही है, तो वो एक बुलिश सिग्नल है, क्योंकि उसमें अब ऑपरेटर एंटर करेगा, because he will buy at those filthy down rates, उस प्राइस पे गिरे हुए प्राइस बाय करेगा जिसमें कि ऑलरेडी लोग पैनिक में सेल कर रहे हैं, जैसा कि हुआ था जब निफ्टी वाज 7.5 के, साढ़े सात हज़ार गिरी थी, सभी पैनिक में थे, सभी ने सेल किया, लोअर सर्किट लगा और वहीं पर ऑपरेटर्स ने भर भर के माल खरीदा। ओके दोस्तों, इसको हम लोग चार्ट पे समझेंगे कि ये कैसे होता है। I will make you understand on charts, it's very simple, very easily identifiable, लेकिन उसमें इमोशंस को कंट्रोल रखना होता है। कैसे करते हैं चार्ट पर समझते हैं। सो दोस्तों, इसमें मैं आपको एक ऐसी सीक्रेट ट्रिप, you know, tip भी बताऊंगा जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। It's a very very important pro tip.
ये चार्ट लगा है बजाज फाइनेंस का, डे का चार्ट लगा हुआ है, मतलब हर एक कैंडल आपको बता रही है दिन का क्या मूवमेंट हुआ है। अब आप देखिए दोस्तों, इसमें आपको पता चलेगा कि वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं लेकिन प्राइस गिर रहा है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर फ्रेश बाइंग नहीं करनी है। लेकिन ये प्राइसेस देखिएगा, अभी इसमें क्या हुआ है, यहाँ पर बाइंग स्टार्ट हुई है और वॉल्यूम भी बढ़ रही है, मतलब ऑपरेटर एंटर कर रहा है और उस समय प्राइस क्या है, ऑलमोस्ट 1900 के लेवल्स पे। तो 1900 के लेवल्स पे जब आपको लग रहा है वॉल्यूम भी बढ़ रही है, सारे ग्रीन ब्लॉक्स भी बने हुए हैं और यहाँ से वॉल्यूम बढ़ना शुरू हुआ है, मतलब ऑपरेटर इज एंटरिंग। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि सर मैं किस एवरेज को वो मतलब you know किस वॉल्यूम को मानूं कि वो वॉल्यूम ठीक है, क्योंकि जनरली आपको वॉल्यूम ऐसे तो दिखाई नहीं पड़ेगी, volume will not increase like this, लेकिन आपको वॉल्यूम कैसे पता करना है कि वॉल्यूम एवरेज से ज़्यादा बढ़ रही है, तो Moving एवरेज लगाना है। इसमें Moving एवरेज कैसे लगाते हैं, आपको जाना है स्टडीज़ में, यहाँ पर सर्च करना है moving average, moving average, moving average आया। मूविंग एवरेज जैसे आप क्लिक करोगे तो ये आया। यहां पर आपको what you have to do is you have to field में आपको क्लोज ना सर्च करके वॉल्यूम सर्च करना है। ओके, वॉल्यूम आपने लगाया, टाइप आपको एक्सपोनेंशियल रखना है और यहां पर आपको पीरियड रखना है 20 मूविंग एवरेज, क्योंकि ऑपरेटर का जो भी एक्शन होता है वो 20 दिन के अंदर मैक्सिमम कंप्लीट हो जाएगा, बल्कि 10 ही दिन में कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको इसको कम से कम रखना है, बट मेरे हिसाब से 20 Moving एवरेज इज ओके. अगर आप इसको सेट करके डन कर देंगे तो यहाँ पर देखेंगे आप इसका आपका मूविंग एवरेज लग गया है वॉल्यूम के ऊपर। ये आपको जनरली कोई बताएगा नहीं ये टेक्निक। तो इसमें जब आपको लगे कि ये जो रेड लाइन है, रेड लाइन के ऊपर वॉल्यूम बनना शुरू हो गई है, उसको आप कहोगे मोर देन एवरेज वॉल्यूम। तो वहां पर अगर वॉल्यूम बढ़ती हुई नजर आ रही है और प्राइस का जो एक्शन मैंने आपको चार्ट पे बताया है उसके हिसाब से आपको समझना है कि आपको क्या करना है। बात समझ में आई? फॉर एग्जाम्पल अभी इसके लास्ट में क्या हुआ, लास्ट में ये हुआ है कि प्राइस भी गिर रहा है और वॉल्यूम भी गिर रही है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? प्राइस भी गिर रहा है और वॉल्यूम भी गिर रही है। इसका मतलब क्या है, इससे प्राइस गिरना और हैवी वॉल्यूम मतलब कि ऑपरेटर एग्जिट कर रहा है। लेकिन यहां पे प्राइस गिर रहा है लेकिन वॉल्यूम, वॉल्यूम भी गिर रही है। इसका मतलब कौन एग्जिट कर रहा है इससे? वॉल्यूम गिरना मतलब कि रिटेलर का एग्जिट करना। अब जब रिटेलर एग्जिट करेगा तो क्या होगा, प्राइस गिरेगा। और आज बजाज फाइनेंस कितना ऊपर है, फोर परसेंट, फोर परसेंट ऊपर है। क्यों? उसमें ऑपरेटर ने लो लेवल पे बाइंग कर लिया। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अभी आपको एक और चार्ट में समझाता हूं।
तो दोस्तों आपको सेम वही काम करना है, वन डे का चार्ट लगाना है, वन डे का कैंडल, और स्टडीज़ में जाकर के आपको वही लगाना है, वॉल्यूम का चार्ट लगाना है। वॉल्यूम में उसके बाद आपको मूविंग एवरेज लगाना है, जैसे मैंने आपको बताया, you have to place the moving average. दोस्तों ये सारे के सारे चार्ट्स मैं जनरली ज़ेरोधा पे देखता हूँ क्योंकि उसका प्लेटफॉर्म काफ़ी ईजी टू यूज़ है, चार्ट्स काफ़ी साफ सुथरे और अच्छे हैं। अगर आप उसमें अकाउंट खोलना चाहते हैं, link is right there in the description. Otherwise Upstox, Alice Blue किसमें आप खोलना चाहते हैं, links are right there in the description and it will benefit you. आपको एक अश्योर्ड सर्विसेज भी मिलेंगी हमारी तरफ से and you will get lot of benefits by opening those accounts. Anyway, तो इसमें आप देखिए दोस्तों, बिल्कुल सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ, एग्जाम्पल तो बहुत सारे दे सकता हूँ लेकिन आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए प्राइस गिर रहा है, price is falling, price is falling और not, price is falling, volumes are increasing. कैसे पता चलेगा? मूविंग एवरेज के ऊपर निकल गई वॉल्यूम, मतलब कि volumes are high, volumes are high. अगर यही मूविंग एवरेज के नीचे होती तो वॉल्यूम क्या बोलते हैं हम लोग, low. Volumes are high, price is falling, price का गिरना भी तेज है, वॉल्यूम भी तेज है, इसका मतलब क्या है, ऑपरेटर्स आर एग्जिटिंग, operator निकल रहे हैं। Operator निकलने के बाद क्या होगा भाई, आप देख सकते हैं प्राइस कितनी तेजी से गिर रहा है, यहां पर वॉल्यूम बढ़ रहे हैं और प्राइस गिर रहा है तो operator इससे निकल रहा है, तो प्राइस तेजी से फॉल कर रहा है, ओके। और उसके बाद जब पैनिक सेलिंग हो चुकी है, लोग पैनिक हो चुके हैं, लोगों के पास माल नहीं बचा है, उसके बाद क्या हुआ, ऑपरेटर्स ने यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ाई। आप देखिए ग्रीन कैंडल बड़े बड़े हुए, पिछले कैंडल से भी ज़्यादा बड़े कैंडल्स ग्रीन वाले कैंडल बन रहे हैं और प्राइस बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या है कि operator यहाँ पर एंटर कर रहा है, आपको यहाँ पर एंटर करना है। क्या आप यहाँ पर एंटर करेंगे? यहाँ पर एंटर करेंगे? यहाँ पर एंटर आप नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर operator एग्जिट कर रहा है। Operator जब एग्जिट कर रहा है तो आपको एग्जिट करना है, ना कि एंटर करना है। इसी को बोलते हैं not don't call don't catch falling knife. Okay, जब operator एग्जिट कर रहा है, वॉल्यूम बढ़ रही है, प्राइस गिर रहा है, तो आपको एंटर नहीं करना है। You don't have to catch falling knife. Enter कब करना है? एंटर करना है जब वॉल्यूम बढ़ रहे हैं और प्राइस बढ़ रहा है। बात समझ में आई? लेकिन आप लोग उस समय क्या सोचते हो, आपकी साइकोलॉजी क्या होती है? आपकी साइकोलॉजी होती है यार ये तो अभी फिर से गिरेगा, निफ्टी तो यार चार हज़ार जाएगा, निफ्टी दो हज़ार चला जाएगा, निफ्टी जीरो हो जाएगा। तो भाई ऐसा नहीं होता है, please understand, it doesn't happen that way as you are thinking. Price बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रही है, please enter for God sake. If you don't enter you will the same will happen as it is happening with you on day to day basis. उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहां पर operator एंटर कर गया, 600 के प्राइस पे operator की एंट्री खत्म हो गई, यहां से वॉल्यूम गिरना शुरू हो गई। देखिए मूविंग एवरेज के नीचे जा रही है वॉल्यूम, इसका मतलब क्या है, वॉल्यूम गिर रही है और प्राइस बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है यहाँ पर रिटेलर भाई साहब अंदर जा रहे हैं धीरे धीरे। लाओ फोमो हो गया उनको, फोमो हो गया, साढ़े छः सौ रुपये, साढ़े छः सौ के ऊपर उनको फोमो हो चुका है, वो एंटर कर रहे हैं, वो एंटर कर रहे हैं। और यहाँ पर operator ने बाजी मारी, वॉल्यूम बढ़ाई, यहाँ से माल को निकाला और उसके बाद देखिए प्राइस फिर से वहीं पर सिक्स एट्टी, सिक्स नाइन्टी के नीचे आ गया। तो दोस्तों ये आपको एग्जाम्पल क्लियर हुआ।
इसमें ऐसा नहीं है कि इन्फोसिस ऊपर नहीं जा सकता। मैं आपको बता रहा हूं कि आपको एंट्री और एग्जिट को कैसे परफेक्ट करना है for long term, for swing trading. आपको इससे I am sure सारी सारी चीज़ें इतना डिफिकल्ट नहीं है, इतना कॉम्प्लेक्स नहीं है। Things are very simple. I hope you have been able to understand और मैं आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझा पाया हूँ। इसी प्रकार के चार्ट्स खोलें और समझें। सो दोस्तों होमवर्क करिए, होमवर्क करे बिना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। एक ले लो फाइंड आउट चार्ट्स, देखिए वीकेंड है आपके पास, देखिए कौन सा ऐसा स्टॉक है जहां पर आपको लग रहा है ऑपरेटर एंटर कर रहा है। मतलब उस चार्ट को रेफर करो जो मैंने आपको बताया और उसको देखो कि कौन सा ऐसा स्टॉक है जहां पर ऑपरेटर एंटर कर रहा है और कौन सा ऐसा स्टॉक है जहां पर ऑपरेटर एग्जिट कर रहा है। जहां एग्जिट कर रहा है वो है you know falling knife, उसको कैच नहीं करना है। जहां एंटर कर रहा है वहां पर बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, उसके साथ साइमल्टेनियसली एंटर करना है। इंपॉर्टेंट वीडियो है, you know अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, डिस्कस करो, क्वेश्चन करो। कोई क्वेश्चन क्वेरीज है नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो। Please let me know your views, आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो में आपको क्या इंप्रूवमेंट चाहिए, या फिर आपको लगता है कोई पार्ट ऐसा है जो कि कवर नहीं हुआ है, let me know in the comment section so that I can cover it in the next part of my video. Thank you so much for giving your precious time and bye bye for now.